हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में आप्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ और अभी आपको बराहरास मुलतान लिए चलते हैं जहां पर वजीर दाखला एसन अकबाल गुटगू कर रहे हमारी शाराएं तबाह हो गई थी नेटो सप्लाई के जरिये हैवी ट्रैफिक गुजरी उसने हमारी सडकों को खतम कर दिया इसी तरह जो हमारी रेलवे थी उसकी हालत नहायत नाकस हो चुकी थी तो पाकिस्तान में मुवमेंट आफ गुड्स एक बॉटलनेक बन गई थी जिसे के मैशत की एफिशनसी और कमपेटिटिवनेस में बड़ी रुकावट थी और उसको एक बॉटलनेक तसवर किया जा रह हमत ने साबक वजिर आजम नवाज शरीफ की क्यादत में जब इक्तदार संभाला तो हमने तीन बन्यादी चीजों पर तवज़ दी मुल्क की एकॉनमी को कैसे रिवाइव करना है मुल्क के तवानाई के बोरान को कैसे हल करना है और मुल्क से देश्चत गर्दी का कैसे खा हैं अगर मुल्क में अमन नहीं होगा मुल्क में तवानाई नहीं होगी मुल्क में इंफरस्टर्चर नहीं होगा तो मुल्क की महिशत का पहिया नहीं चलेगा और इस हवाले से चाइना पाकिस्तान एक्रामिक कॉरिडर एक बहुत बड़ी ऑपरचुनिटी आया जिसको जो एक कागज का टुकड़ा था जुलाई दोजार तेरा में आज पूरे मुलक में अर्बों डॉलर के मनसूबों की सूरत में हकीकत बन चुका है ये जो मनसूबा आपके सामने है जो मुलतान से सक्कर मोटरवे है ये जनूबी पंजाब और सिंद के आलाकों को तरकी के साथ जोड़ेगी इसी तरह कराची हैदराबाद मोटरवे का मनसूबा मुकमल हो चुका है और सक्कर हैदराबाद के सेक्शन पर भी काम तेजी से जारी है ताके उस पर भी फौरी तोर पे कांट्रेक्टर्स को फाइनल करके मोबिलाइज किया जा सके तो इन्शाल्ला ताला ये पूरा सेक्शन दो हजार उन्नीस बीस तक कराची से पिशावर तक मोटरवे की तियारी के सूरत में पाकिस्तान की महीशत को रीड की हड़ी फराम करेगा ये हमारी ड्राइ स्वेज कनाल बनेगी जो ना सिर्फ मुलके अंदर नकलो हमल के लिए बलके पाकिस्तान को चाइन पाकिस्तान को अफगानिस्तान सेंट्रल एशिया से भी जोडने में एहम करदार अदा करेगी ये मुलतान सक्कर का मनसूबा तकरीबन चार सो किलो मीटर पे है और इसकी लागत तीन सो अरब के लगबग है और इसकी इन्शाला उमीद है के पंदरा मैं तक मुलतान से इक्षिन जो है गोट की तक उसे मुकमल कर लिया जाएगा और बाकी मानदा रोड भी इस साल के इखताम तक मुकमल हो जाएगी इस वक्त पाकिस्तान में इस हकूमत के दौर में सोलां सो किलो मीटर मोटर वेज तामीर की जा रही है जबके दो हजार तेरह से पहले पाकिस्तान में तकरीबन साड़े पांच सो किलो मीटर के लगबग मोटर वेज मौजूद थी और ये जो सोलां सो से ज़्यादा मोटर वेज बनाए जा रहे हैं इनकी तकमील से पाकिस्तान बाइस सो किलो मीटर की मोटर वेज अपने अंदर मुकमल कर लेगा और अगर आज आप गूगल पे सर्च करें जाके हमारे हमसाया मुलक के अंदर तकरीबन चौदां सो किलो मीटर हाईवेज हैं या मोटर वे लेवल की हाईवेज हैं महाँ पे और इससे आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान रोड इंफरस्ट्रक्चर में अपने खिते में भी अलहमदलेला एक लीडिशिप ले रहा है और जब मौडर्न इंफरस्ट्रक्चर आता है तो उससे महीशत बहुत तेजी से तरकी करती है इसी तरह तवानाई के शोबे में 26 सालों में हमने 16 से 18 अजार मेगा वाट बिजली पैदा की इस हकूमत ने चार सालों में 11 अजार के करीब मेगा वाट बिजली के मनसूबे मुकमल किये ये भी पाकिस्तान की तारीख में रिकॉर्ड है कि चार सालों में कभी 70 साल की तारीख में इस कदर सर्माया कारी ना इंफरस्ट्रक्चर में हुई है और ना ही तवानाई के शोबे में हुई है और इसके साथ साथ ही हमने हुमन रिस्ट्रक्चर को भी जतने फंड्स फराम की हैं वो पाकिस्तान की तारीख में हाइस्ट फंड्स हैं जिसकी एक मिसाल हाइर एजूकेशन कमिशन है जिसकी अलोकेशन डिवलिप्मेंट की 13 अरब से बढ़ाके 35 अरब कर दी गई है और पाकिस्तान आज एक इमरजिंग एकॉनमी और राइजिंग पाकिस्तान बन चुका है पाकिस्तान की महीशत की शरा तरकी पिछले दस सालों में हाइस्ट है वी हैव हाइस्ट ग्रोथ रेट इन लास टैन एर्स फाइव पॉंट ट्री परसंट हमने गुजश्टा साल हासल की और इस साल 6 फीसद इन शाला ताला हासल करेंगे पाकिस्तान की इंडिस्ट्रियल प्रोड़क्शन में जो इजाफा है वो पहले कॉर्टर में जो हुआ है वो पिछले 9 सालों के अंदर हाइस्ट है चूँकि जब बिजली आई है तो उसे कार खाने और पैदावार में बेप सालों में हाइस्ट हो चुकी है तो पाकिस्तान राइजिंग पाकिस्तान है और इस राइजिंग पाकिस्तान को अपनी मंजल पे ले जाने के लिए जरूरी है कि हम पालिसी के तसलसल को यकीनी बनाएं मुलक में इंतशार को जगा ना दें और मुलक के अंदर स्टिबिलिट को और डिवेलिपमेंट के इस मुमेंटम को काइम रखा तो इन्शालला ताला हम बीस सो पचीस तक जो हमारा गोल है कि हम टॉप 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 टॉपटिफाइव एकॉनमीज में शामिल हो वो हासिल कर लेंगे तो मैं आज इस मनसूबे को देखके बहुत खुश हुआ हूं इनकी जो मतवक्खा कार परफॉमंस थी वो तकरीबन 25 से 26 फिसद होनी चाहिए थी लेकिन ये तकरीबन 49 फिसद के क्रीब 40 से 40 फिसद के कुरीब पहुँच चूके हैं 40 को क्रोस कर चुके हैं तो ये एक खुशाइन बात है कि चाइना पाकिस्तान एक्रामिक कॉरिडोर के मनसूबे अपने हदफ से तेजी से तरकी कर रहे हैं और पाकिस्तान ये साबित कर रहा है कि पाकिस्तान की तरकी की स्पीड पाकिस्तान स्पीड जो है वो दुनिया की दीगर कौमों से कम नहीं है हम भी दुनिया की दीगर कौमों की तरह से वास्ट डिव copied ब्र। मेंट कर सकते हैं या सुपर सॉनिक स्पीड के साथ हम भी मनसूबे मुकमल कर सकते हैं जिसका ये भी मनसुबा मिसाल है और साहिवाल पावर प्लांट या पोर्ट कास्म प्लांट या दीकर मनसुबे जो बने हैं वो भी उसकी मिसाल है तो मैं मुल्तान के लोगों को और जनूबी पंजाब और सिंद के लोगों को मुबारिक बात देता हूं कि ये मनसूबा मुकमल होके इन अलाकों की मैश्यत में इनकलाब बर्पा करेगा थैंक। देखिए जो वजीर आजम नवाज शरीफ की नाहली का फैसला है उस पे तो मुस्लिम लीग नून ने तहफुजात का इजार नहीं किया पूरी दुनिया ने उस पे तहफुजात का इजार किया है और कोई अजाद इंडिपेंडन्ट आइनी माहिर नहीं है तहफुजात का इजार करने से तोहीन अदालत होती है फिर तो पूरी कौम जो जीटी रोड पे आई है वो पूरी कौम जो जलसों में जाके अपनी राए का इजार कर रही है वो सबी तोहीन अदालत की मुर्तकिब है तो मैं समझता हूँ कि हमें ऐसे तनाजियात से बचना चाहिए चूँके इस वक्त तोहीन अदालत का जो सबसे बड़ा मुझरम है उसका नाम जेनरल मुझरफ है इस से पहले कि सुप्रीम कोट तलाल चौधरी को या किसी और को तोहीन अदालत का नोटिस दे मैं समझता हूँ के फर्स तिंग्स फर्स्ट आप जो कैपिटल सिन है जो बड़ा गुना कबीरा है उसे छोड़ दें और गुना सगीरा पे लोगों को पकड़े तो लोग सवाल करेंगे तो लहाज़ अगर अदालत चाहती है कि वो तोहीन अदालत के लिए इस मुलक में एक डेटरंस लाए तो उसका सबसे बड़ा डेटरंस तो यह है कि जनरल मुशर्ण को हुकम जारी करे तल्बी का और उनको आइन शिकनी और जजजज़ को कैद करने जजज़ के बचों को बंद करने जज़ज़ के बचों के लिए दवाईयां बंद करने जज़ज़ को और चीफ जेस्टिस को बालों से पकड़ के गसीटने के उपर सजा दे अगर जनरल मुशर्ण को उन जराइम की सजा देने से हमारी सुप्रीम कोट कासर है तो फिर बिचारे आम कारकुनों को तोहीन अदालत में बंद करके तो अदालत का रोब काइम नहीं होगा कोट अजाद हो गई है देखिए जो मुस्लिम लीग नून ने मैश्यत की बहाली के एकदामात उठाए हैं उनकी नतीजे में मुल्क का तवानाई का बोरान खतम हुआ है मुल्क में जदीद इंफरस्ट्रक्चर काइम हो रहा है नवाश शरीफ साब ने जो बियान दिया है उन जाए जाने से जो सियासी बेयकीनी पैदा हुई है उसने उस मुमेंटम को तोड़ दिया है इस साल हमें उमीद है कि हम इन्शालला ताला च्छे फीसद के करीब जीडीपी ग्रोथ रेट हासल कर लेंगे लेकिन अगर वजीर आजम नवाश शरीफ को बरतरफ ना किया जाता तो जो मुमेंटम इस वक बना था दोजार स्टारा के शुरू में मुझे कवी यकीन है कि हम साड़े छे साथ फीसद तक भी पहुंच सकते थे चूँके हमें 14 से 16 अरब डॉलर तो सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज के अंदर मार पड़ी है जिसकी इंडेक्स 54 हजार से गिर के 30 35 हजार पे आई और फिर चुतालीस चालीस के उपर पहुंची है तो 16 अठा तकरीबन अरब डॉलर का हमें मार पड़ी है स्टॉक मार्केट के अंदर इसी तरह बहुत सारे वो मनसूबे जो पाकिस्तान में आ रहे थे सरमायकार बेयकीनी की वज़ा से थोड़े इंतजार में पड़ गए तो इतने बड़े सियासी बहुरान के बावजूद इन्शालला ताला हमें यकीन है कि हम इस साल पिछले साल की निस्बत हायर ग्रोथ रेट हासल करेंगे अरगर ये बहुरान ना पैदा किया गया होता तो हम इससे बहुत बेतर कर सकते थे इस बात का नवाज श तो अब ये फैसला तो मैं नहीं कर सकता लेकिन अगर मुस्लिम लीग नून को टार्गेट किया जाएगा तो लोग समझेंगे ये प्री पॉल रिगिंग का इजंडा है इस वक्त ये भी गुमान किया जा रहा है कि जिस तरह एकामे के उपर नवाज शरीफ साब को ओदे से इटाये गया था इलेक्शनों से पहले उनको इतसाब अदालत से सजा दिलवा के मुस्लिम लीग नून के खिलाफ एक और प्री पॉल धांदली की जाए ये बातें लोग कर रहे हैं लहाज़ा अब मैं नहीं समझता कि कराची से लेके गवादर तक किसी शक्स को ये यकीन है कि नवाज शरीफ साब या मुस्लिम लीग नून के खिलाफ जो एकदमात उठाए जा रहे हैं वो इनसाफ पे मबनी हैं इस पर लोगों को तहफुजात हैं लहाज़ा मैं उमीद करता हूँ कि हमारे मुलक में आईन की हुक्मरानी के लिए हर अदारे को अपने आईन के रोशनी में करदार पे तवज़ो देनी चाहिए और अगर पाकिस्तान के अवाम की नजर में सुप्रीम कोर्ट मुतनाजा हो जाए हो जाए तो ये भी हमारा उतना ही बड़ा नुक्सान है जतना वजीर आजम नवाज शरीफ की बरतरफी का नुक्सान हुआ चूँके मौाशरे इनसाफ और इनसाफ के एदारों पर इतमाद के बगएर इनतिशार में चले जाते हैं तो हम जितनी अपनी सियासी जिद्व जहत के बारे में फिकर रखते हैं अतनी फिकर ये रखते हैं कि हमारे इनसाफ के इदारों की साक और उनका लोगों में इहतराम قائم रहना चाहिए और उसे मुतनाजा नहीं होना चाहिए चूंकि उनका मुतनाजा होना भी कानून की हुक्मरानी का नाकाबल तलाफी नुक्सान है अच्छा श्माशनी की जाए उसे मुतनाजा चाहिए इसके लिए जो हकूमते हैं वो अपना किरदार अदा करी हैं लेकिन वफाकी हकूमत के अदारे ने उसमें अपना किरदार अदा किया जब उन्होंने मुल्क से फरार होने की कोशिश की तो एफ आई ए इमिग्रेशन के ए परार होने से और जहां भी हैं वो उन्हें एक ना एक दिन कानून के सामने पेश होना पड़ेगा चूंकि उनका भी इसी में मफाद है कि वो खुद को कानून के सुपोर्ट कर दे और मुझे यकीन है कि जो सुबाई हकूमत सिंद की पुलीस जो अपनी कारवाई कर रही है जरूर उन्हें डूनने में कामयाब हो जाएगी एक खबर सामने आई थी कि शबाई शरीफ जो है वो मुस्लिम लीग तून के आईदा के वजिर आखम होंगे लेकिन जो नवाज शरीफ के रहनुआ है जैसे आप यहां लेकिन सिस पास को जो है वो डिनाई कर रहे हैं कोई इक खबाई नहीं है मुस्लिम लीग नून की क्यादत पर सब का इतफाक है वो नवाज शरीफ साहब हमारे सदर है और उनके जो फैसले हैं उनको सब कबूल करते हैं लहाजा शरीफ साहब के जो नामजदगी उन्होंने की है उसके उपर कोई खबाई नहीं है और इसके शरीफ साहब की इकतसादी पॉलिसीज हैं मुझे यकीन है कि पाकिस्तान के अवाम दोजार इठारा के इंतखाबाद में उनकी कंटीनिविटी को वोट देंगे ताके अगले पांच सालों में ये मनसूबे जो शुरू हो चुके हैं इनको मुकमल किया जाए और पाकिस्तान तरकी के मदारिज तेजी से तैय करें बहुत शुक्री जाए जाए कि परीjang जाए ये मनसूतान सालों में आए जाए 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 जाए